पहल गाम में होटल से चेक आउट करते वक्त सोचा की के रूम्-टोर दे देते हैं यह हैं यह है हीटर I left the car यह मैज्टरिस में ही हीटंग सिस्टम है तो यह plug Ansब करते ही है मैज्टरिस हीट होना स्टार्ट हो जाते है और काफी गरम मिलते है यह सिट आपने मेरे काफी सारे vlogs में देखा है already and एक छोटा सा मिनी बात्रूम भी है तो सोचा वो भी देखा देते हैं बेसिन है, शावर एरिया and everything so so this is our hotel, hotel, पालस्तान and restaurant काफी अच्छा लगा हम यहां पर रहे के and this is the time to say bye to Pahalgaon कश्मीर में self-service है पेट्रोल खुद ही डलवाना पड़ता है तो हमारी ड्राइवर भाईया गारी में पेट्रोल डाल रहे थे पहलकाम से गुलमर्क तक का डिस्टंस 160 किलोमेटर है और श्रीनगर के उपर से ही हमें जाना पड़ेगा सामनी जो पहार देख रहा है बरफ की चादरों में लिप्टी हुई वो है गुलमर्क का पहार वही पे हमें जाना है तंग मार्क चेक पोस्ट से पहले हमें रुकना पड़ा क्योंकि ड्राइवर भाया ने कहा कि जैकेट्स and शूज हमें रेंट पे लेना जरूरी है से हमने जैकेट लिया और शूज लिया लेकिन बहुत ज्यादा बागनिंग करनी पड़ी और कश्मीर में जहां पे भी आप जाओ बागनिंग जरूर करना कुछ काम कर दीजेगा दोनों के ही शूज और दोनों के लिए जैकेट्स ये है चेक पोस्ट इसके बाद से तंगमर्ग स्टार्ट होगा और हम और उचाई पर चरना स्टार्ट करेंगे और रास्त में ड्राइवर भाया हमें बहुत सार इंफोमेशन्स शेयर कर रहे थे वहां से आपको एक किलमेटर वाकत के जाना पड़ेगा ठीक है और वहां पर बोट से गोड़े वाले आएगी किलमेटर है और जितना होगा न वहां से उतना जाद ही करना है क्योंकि वहां पर बीर जाद अलगता है यहां पर अगर किसी चागा भी आप बेट होगा है चोरी के मसा मिलेगा प्योंकि अगर बरप में फोई उताएगा तो फोई वापस आएगा श्रीनगर से गुलमर्ग के डिस्टंस जादा नहीं है लेकिन आपको पता है कि हम पहलगाम से आ रहे थे इसलिए बहुत जादा टाइम लग गया और हमारा गंडोला फर्स्ट फेस का बुक था नाइन एम के स्लोट में हमने अल्रेड़े ओनलाइन बुकिंग की थी इसलिए 9 बजे से पहले हमें एनिहाओ गुलमर्ग पहुँचना ही था और ये आगया सेकंड चेक पोस्ट कश्मीर में इस तरह के चेक पोस्ट बहुत जादा है और सिक्योरिटी भी काफी टाइट है स्पेशली अभी जी ट्वेंटी का टाइम है इसलिए हम लोग पहल गाम से 6 बज माझे आगे मुझा जाएं जितनी भी हर्यालिय भी है इधर सब विंटर सीजन में पूरा सफेद एकदम बरफ से ढग जाता है और इन रास्तों पर भी बरफ जम जाती है हम लोग पहुंच के ये पार्किंग साइट है और इस गेट से हमें अंदर जाना है और अंदर एक दो किलोमेटर की वाक है उसके बाद हम गंडोला के जो एंटरंस पॉइंट है वहाँ पे पहुंचेंगे वो जो सामने पहाड देख रहा है हमें वही पे जाना है तो पहुंच चुके हैं हम लोग गंडोला की तरफ जाना है अबनी सुबह सुबह पहुंच गये लकीली लेकिन गंडोला तक जाते जाते देखना है कि वहाँ पर कितना जादा भीड है काफी जादा हमें चलना है एंट्री पॉइंट से लेकर गंडोला तक काफी जादा डिस्टन्स है और उसी रास्ते में पड़ता है बहुत सारे होटेल्स जिनके रेट्स काफी हाई होते है गंडोला तक आने के लिए पोनी भी मिलती है लेकिन हमने सोचा था हम पैदल जाएंगे पता ही नहीं था कि इतना लंबा रास्ता है हालत खराब हो गई चलते चलते लेकिन फाइनली ये है गंडोला का एंट्रंस हम फाइनली एंट्रंस तक पहुँच गे लेकिन अंदर जाके देखा इतना लंबा लाइन है वो भी इतनी सुबह सुबह हमने ओनलाइन तीन महीने पहले गंडोला के टिकेट्स बुक किये थे तभी हमें टिकेट्स मिले लेकिन वहाँ पे ओफलाइन टिकेट खरीदने का कोई आप्शन नहीं है इसलिए आप आप ओनलाइन ही टिकेट बुक करके फिर वहाँ पर जाईएगा ब्लैक में टिकेट बेजते हैं लेकिन वो काफी महंगा पड़ेगा आपको और सिर्फ फेस वान का मिलेगा फेस टू का ब्लैक में भी सेल नहीं होता हमने अपने टिकेट के प्रिंट आउट्स निकाल लिये थे वो प्रिंट आउट्स आपका चेक होगा और वहाँ पे आपका जो आईडी प्रूफ है वो अच्छे से चेक किया जाता है गुलमर्क गंडोला एशिया का लॉंगेस्ट एंड हाइस्ट गंडोला राइट है और वर्ल्ड का सेकंड लॉंगेस्ट एंड हाइस्ट गंडोला है बहुत ही जादा टेंशन में थी बिकिस मुझे हाइट से काफी डर लगता है और ये देखे इस तरह से घूमती हुए ये आ रहा है ये घूमता ही रहेगा हमें उस वक्त जट से इसमें चलना है गंडोला मतलब केबल कार केबल कार में दोनों साइड ही सिटिंग अरेंजमेंट है उस साइड मैक्सिममम तीन लोग बैठ सकते हैं और इस साइड भी तीन लोग ताकि गंडोला बैलेंस हो जाए मैं और साम एक साइड बैठ गए थे और कुछ केरलियंस आये थे तो वो तीन सामने बैठे और एक हमारे बाजू में ही बैठा था वो सब तो बहुत जादे इंजॉई कर रहे थे और उनसे ही हमें मालूम पढ़ा कि कि उन लोगोंने पहले टिकेट नहीं बुक किया और यहा बैठ तो पोनी से भी जा रहे थे फेज ववन और मुझे हाइट से बहुत जादा डर लगता है और इसलिए मैं काफी डरी हुई थी और यह हम फेज वन पहुँच गए बाइदे वे ओनलाइन फेज वन का टिकेट है एट हंड़र रुपीज पर परसन और फेज टू का टिकेट है थाउजन रुपीज पर परसन फेज वन में हम खड़ी थे जिसका नाम है कंगडूरी लेकिन हमें जाना था अफरवाट पीक पर जो की बहुत उचाई पर है और यह हमारा टिकेट जो कंगडूरी से अफरवाट पीक का है मतलब फेज टू का फेज टू का गंडूला और भी उचाई तक लेके जाएगा इसलिए धीरे धीरे यह लेके जा रहा है पैसेंजर्स को इसलिए इतना टाइम लग रहा है और हम एक घंटे से उपर हो गए लाइन में खड़े हुए थे और फाइनले एक घंटा लाइन में लगने के बाद अभी हमारा टूर्ट पहुंच गए और अफरवाट पीक भी अल्मोस्ट पहुंचने वाले हैं लेकिन अफरवाट पीक पे जाके हमने क्या किया वो नेक्स व्लॉ